दोस्तों, rakshabandhan के लिए आज मैं आपको स्पेशल तरीके से तीन अलग-अलग तरीके के ghevar बनाना बता रही हूँ। इस वीडियो में मैंने तीन ट्रिक बताई हैं जिनका इस्तेमाल करके आप बड़ी ही आसानी से एकदम परफेक्ट बिना मोल्ड के ghevar घर में तैयार कर पाएंगे।
रेसिपी को देखने के बाद अगर आपका कोई क्वेश्चन हो रेसिपी से रिलेटेड तो वो मुझे कमेंट में नीचे जाकर आप पूछ सकते हैं। तो चलिए देर किस बात की, आज की इस स्पेशल रेसिपी को बनाना हम लोग शुरू कर लेते हैं।
ghevar बनाने से पहले हम रबड़ी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। दूध को मैंने पहले उबलने के लिए रख दिया है। तो हम ऐसे लगातार चलाते हुए दूध को उबालेंगे। ध्यान रखेंगे कि लगातार चलाते रहेंगे और जो साइड में मलाई आएगी, मलाई को हम ऐसे साइड में करते जाएंगे और इसको उबालना है लगभग पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट बाद आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है, दूध एकदम गाढ़ा हो गया है। तो इसमें डाल देते हैं हम चार चम्मच चीनी, साथ ही साथ डाल देते हैं आधा चम्मच इलायची पाउडर। और अब हम इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद इसको हमें लगभग पंद्रह मिनट तक और उबालना है, जब तक कि ये जो दूध है ना बिल्कुल रबड़ी के फॉर्म में ना आ जाए और एकदम गाढ़ा ना हो जाए। और साइड में यहाँ पर ये जो खुरचन है इसको भी मैं दूध में ही डाल दूंगी। ऐसा करने से एकदम मलाईदार लच्छे वाली रबड़ी बनके तैयार होगी। यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुके हैं इसको उबलते उबलते रबड़ी हमारी बन चुकी है। फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको कर लेंगे रूम टेम्परेचर पे ठंडा। और चलिए अब तैयार करते हैं हम चाशनी। चाशनी बनाने के लिए एक पैन में डाली है मैंने दो कप चीनी और साथ ही साथ डाल देते हैं एक कप पानी। मिला देते हैं अच्छे से पानी को। मिलाने के बाद इसको हम लगभग पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पे उबालेंगे, जब तक कि चाशनी तैयार ना हो जाए। पाँच मिनट बाद चाशनी को हम चेक करेंगे। तो ऐसे स्पैचुला में थोड़ी सी चाशनी लेंगे और उंगली अंगूठे की मदद से ऐसे दबाएंगे। ये देखिए तार बन रहा है, एक तार की परफेक्ट चाशनी बन चुकी है। फ्लेम को बंद करेंगे। चलिए अब हम ghevar के लिए घोल तैयार करते हैं। यहाँ पर एक जार में डालेंगे हम चार चम्मच शुद्ध देसी घी और साथ ही साथ डाल देते हैं हम चार पीस बर्फ़ के टुकड़े, ये देखिए। और अब हम दोनों को अच्छे से चलाएंगे। तो पहले हम अच्छे से एक बार चला लेते हैं लगभग तीस से पैंतीस सेकंड तक। यहाँ पर बर्फ़ जो है ना वो पिसने लगी है, तो इसको हम ऐसे चम्मच की मदद से थोड़ा सा ऊपर नीचे कर देंगे और इसमें डाल देते हैं एक कप दूध और फिर से इसको चलाएंगे हम। चलाने के बाद फिर हम इसको चेक कर लेते हैं कि हमारा जो मिक्सचर है वो कैसा बना है।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बर्फ़ और दूध की वजह से यहाँ पर इसमें मक्खन निकल आया है। ये एकदम परफेक्ट टाइम है मैदा डालने का। तो बस अब हम यहाँ पर इसमें डाल देते हैं एक कप मैदा और फिर से हम एक बार और इसको अच्छे से चला लेते हैं। चलाने के बाद जो घोल है अभी यहाँ पर गाढ़ा है, तो हमें क्या करना है कि इस घोल को पहले एक बाउल में निकाल लेना है। निकालने के बाद इसमें हम और पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर इसी जार में मैंने डाला है एक कप पानी है, एकदम ठंडा ठंडा पानी है। पानी डालकर अच्छे से मिला लिया है। ये हमारा परफेक्ट घोल बन गया है। अब मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ जिसका इस्तेमाल करके आप घर में ही घेवर का मोल्ड बना पाएंगे। घेवर का मोल्ड बनाने के लिए मैंने लिए आटा छानने वाली छन्नी और छन्नी की जाली को हमें पेचकस की मदद से हटा देना है। बहुत आसानी से ये हट जाती है और हो जाता है मोल्ड बन के तैयार। है ना, एकदम सस्ता, बीस रुपए में मोल्ड बन के तैयार हो गया है। तो अब मैंने एक पैन में डाल दिया है तेल। तेल कर लिया अच्छे से गरम। गरम गरम तेल में मैंने ये मोल्ड रख दिया है और अब हमें थोड़ा थोड़ा करके बैटर डालते जाना है और इसको अच्छे से तलते जाना है। और बीच में हमें एक कांटे की मदद से या फिर किसी लकड़ी की डंडी की मदद से होल करते जाना है। ध्यान रखें कि जब ये तेल डालते समय ऊपर आए उस समय आप ना डालें। पहले जब ये ऊपर आ जाए, नीचे बैठ जाए मिक्सचर, तब आप इसमें और मिक्सचर डालें। और ध्यान रखें दूसरी ट्रिक कि आप इसको हाई फ्लेम पे ही तलें। ये देखिए, ये हमारा घेवर एक साइड से तल गया है। इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे दूसरी साइड के लिए भी तेल में डाल देते हैं, लगभग 20 से 25 सेकंड तक। ये हमारा घेवर बन के तैयार हो गया है। इसको आप बहुत ज़्यादा देर तक दूसरी साइड तेल में ना छोड़ें, क्योंकि तेल बहुत गर्म होता है और अगर ज़्यादा देर के लिए छोड़ देंगे तो ये जल जाएगा। इसको निकाल कर हम साइड में रखते हैं। और अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ घेवर बनाने का। ये मैंने लिया है चाय वाला बर्तन और बर्तन में डाला है एक कप शुद्ध देसी घी। आप चाहे तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। घी को बहुत अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डालेंगे। तो चम्मच में मैंने बैटर लिया है और अब हम बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। अगर बैटर ज़्यादा डाल देंगे तो जो तेल है ना वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, इसलिए आप थोड़ा-थोड़ा करके ही बैटर डालते जाएं और इसके बीच में छेद करते जाएं। ये मैंने ले ली है यहाँ पर रई, यानी मथनी जो होती है ना उसके पीछे का डंडा, उसकी मदद से मैं इसमें बीच में ऐसे जगह बना दे रही हूँ। तो बस हमें ऐसे बैटर डालते जाना है और बीच में जगह बनाते जानी है। ध्यान रखना है कि फ्लेम को एकदम हाई रखना है। आपके पास ये इस तरीके का पैन ना हो तो आप छोटी भगोनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
घेवर हमारा तल गया है, इसको हम निकालते हैं। देखिए एकदम परफेक्ट टेक्सचर वाला घेवर बनके तैयार हुआ है। ये यहाँ पर मैंने घेवर बना लिए हैं, एकदम जालीदार मज़ेदार घेवर बनके तैयार हुए हैं। अब करते हैं इनकी गार्निशिंग। सबसे पहले चाशनी वाला घेवर बनाते हैं। तो घेवर के ऊपर डालेंगे तीन से चार चम्मच भर के चाशनी। चाशनी डालने में कंजूसी ना करें, अच्छे से डालें और डाल देंगे अब हम इसमें कटे हुए पिस्ता गार्निशिंग के लिए। आप चाहें तो इसमें चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं। ये हमारा चाशनी वाला बिना मलाई वाला घेवर बनके तैयार हो गया है। अब बनाएंगे rabdi ghevar। Rabdi ghevar बनाने के लिए पहले घेवर के ऊपर दो से तीन चम्मच भर के चाशनी को अच्छे से फैला लेना है और उसके बाद तैयार की हुई रबड़ी को हमें घेवर के ऊपर अच्छे से फैलाना है। खूब अच्छे से रबड़ी लगाएं, कंजूसी ना करें रबड़ी लगाने में। ये मैंने रबड़ी को लगा लिया है और अब हम गार्निश करेंगे इसको थोड़े से कटे हुए पिस्ता से। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स यहाँ पर ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। ये हमारा रबड़ी वाला घेवर बनके तैयार हो गया है। लग रहा है ना एकदम बाजार वाला घेवर। और ये रहा है यहाँ पर बिना रबड़ी वाला यानी चाशनी वाला। तो चलिए अब मैं आपको एक और ट्रिक का इस्तेमाल करके घेवर बनाना बता रही हूँ। यहाँ पर लिया है मैंने एक ब्रेड का पीस और ब्रेड को हमें ऐसे काट लेना है। तो किसी भी शार्प कटोरी, ढक्कन या फिर आप ग्लास की मदद से इसको राउंड शेप में काट सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने आपको एक ब्रेड काट के दिखा दी है। तो मैंने यहाँ पर ये तीन ब्रेड काट ली हैं। बीच में भी हमें यहाँ पर ऐसे काटना है, तो ये मैं ढक्कन की मदद से बीच में इसको काट रही हूँ। दो ब्रेड मैंने ब्राउन लिए हैं, एक ब्रेड मैंने वाइट लिया है। तो आपको जो भी ब्रेड लेना है वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। ये यहाँ पर ब्रेड कट गई है। अब मैंने एक पैन में घी को बहुत अच्छे से गरम किया है। गरम गरम घी में हमें इनको डालकर दोनों तरफ से पलटते हुए सुनहरा कलर होने तक तल लेना है। ये देखिए, तो ये यहाँ पर हमारा instant ghevar तल के तैयार हो गया है। इन घेवर को रखा है मैंने एक जाली वाली रैक पे। अब हम घेवर के ऊपर डालेंगे लगभग दो चम्मच भर के चाशनी। सारे घेवर पे मैंने चाशनी को डाल लिया है और चाशनी डालने के बाद तैयार की हुई रबड़ी को हमें सारे घेवर पे लगा लेना है। अब मैं यहाँ पर लगा रही हूँ इसमें चांदी का वर्क। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास चांदी का वर्क ना हो तो आप ना लगाएं। और डाल दूंगी कटे हुए बादाम। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो वो ले सकते हैं। ये हमारा instant ghevar खाने के लिए तैयार हो गया है। इस घेवर को अगर आप किसी को खिलाएंगे तो वो पहचान ही नहीं पाएगा कि ये आपने ब्रेड से बनाया है। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर ट्राई करें। मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।